नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। तो बहुत सारे कैंडिडेट का डाउट था कि संगणक की आंसर की कब आएगी और क्या कट ऑफ रह सकती है, तो उसी पे आज डिस्कस करने वाले हैं। आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आप मेरे साथ तक आखिरी तक बने रहें। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं संगणक की अनुमानित कट ऑफ क्या रख सकती है और आंसर की क्या कब आएगी, तो दोनों चीज डिस्कस करेंगे। एक बात मैं आपको ये भी बता दूं, जब संगणक की आंसर की आएगी तब अपन फिर से कट ऑफ बनाएंगे, क्योंकि आंसर की आने के बाद दो पांच क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डिलीट होते हैं या जिन पे ऑब्जेक्शन लगता है, जिससे कट ऑफ पर काफी फर्क पड़ता है, तो वो भी डिस्कस करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब बात करते हैं, आप सबको पता है कि पेपर कैसा हुआ था, स्टैटिक का, इको का, उसमें क्या पोर्शन था, कितने कैंडिडेट बैठे थे, कंप्यूटर के क्या क्वेश्चन थे, मैथ के क्या थे, ये सब आपको पता है। राजस्थान जीके का लेवल क्या था, अपन वो चीज डिस्कस नहीं करेंगे। पहले बात कर लेते हैं कि आंसर कट ऑफ क्या रह सकती है, परसेंटेज में बात कर लेते हैं अपन कट ऑफ का। तो इधर मैं लिखूंगा कट ऑफ, जैसे अपन बात करते हैं ये जनरल कैटेगरी की है, OBC, general OBC, EWS, SC और एसटी, इनकी डिस्कस करेंगे, और एमबीसी, ठीक है। जो कैंडिडेट फीमेल कैटेगरी से हैं वो अपने किसी भी कैटेगरी से हैं तो हर कैटेगरी से अपने दो चार नंबर कम कर लेना, क्योंकि फीमेल की थोड़ी कम ही रहती है। तो अगर जनरल की बात करें कितनी रह सकती है कट ऑफ, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी चांस है जनरल की 75% कट ऑफ रहने के ज्यादा चांसेस बनते हैं। ओबीसी की कितनी रह सकती है, 70% रह सकती है ओबीसी की, और ईडब्ल्यूएस की 68 रह सकती है, 68 रह सकती है, और एससी की 65 रह सकती है। एससी और एसटी की एक साथ ही वो इतनी रहेगी, एक दो नंबर का फर्क पड़ेगा 65 के आसपास, और एमबीसी की रहेगी 66% कट ऑफ रह सकती है। तो अगर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आप देख सकते हो आपकी कट ऑफ कितनी रहेगी, क्योंकि यह एक अनुमानित कट ऑफ है। अगर हम 2021 वाली बात करें कट ऑफ, तो उस कट ऑफ में क्या था, हर कैटेगरी के इसमें से 2-3 परसेंटेज कम ही थे, बट अब की बार कंपटीशन भी बढ़ा है, पेपर का लेवल भी बढ़ता है, स्टूडेंट भी बढ़ते हैं, तो हर चीज कट ऑफ तैयार इस तरह की जाती है कि सब चीजों को, हर पैरामीटर को अपन देखना पड़ता है। ये एक अनुमानित कट ऑफ है।
अब जैसे ही आपकी आंसर की आएगी तो अपन फिर कट ऑफ बनाएंगे कि कट ऑफ क्या रह सकती है और कितने क्वेश्चन डिलीट हो रहे हैं, कितना ऑब्जेक्शन लगेगा, वो भी डिस्कस करेंगे। अब क्या होता है कि आप बोल रहे हो सर कट ऑफ ज्यादा है या कम है, तो जैसे मान लो आपने 100 क्वेश्चन का पेपर था, मान लो अगर उसमें आपने 90 किए एग्जाम हॉल में, जब आप बस और ट्रेन में होते हो घर आते हो तो आप उसको मिला रहे हो तो वो 85 क्वेश्चन सही होते हैं। 90 मान लो आपके सही थे एग्जाम हॉल में, बस ट्रेन में 85 हो गए रास्ते के अंदर। फिर आपने किसी कोचिंग की आंसर की लगाई तो आपके कितने सही हो गए, आपके सही हो गए 80 सही हो गए और गलत हो गए 5। फिर रियल आंसर की आएगी उसमें आपके 75 सही हो गए। तो ऐसे हमेशा क्वेश्चन घटते जाते हैं। तो ये सब चीज भी पैरामीटर है जो ये भी उस पर डिपेंड करता है कि कितनी कट ऑफ रहने वाली है। अब अपन बात करेंगे कि आंसर की कब आएगी। तो हमारे अध्यक्ष साहब ने 22 मार्च को आज का दिन आंसर की का बोला था। अब लग गई आचार संहिता, तो आचार संहिता का क्या प्रभाव पड़ता है किसी भर्ती या रिजल्ट या आंसर की पे, तो वो मैं आपको बता दूं कि सारा पावर होती है वो चुनाव आयोग के पास चल जाती है। जब चुनाव आयोग परमिशन देगा तभी सारा काम होगा। अब डिपार्टमेंट की फाइल रिजल्ट से संबंधित और जो वेटिंग लिस्ट है आंसर की संबंधित है वो चुनाव आयोग के पास भेजी गई है, डिपार्टमेंट ने, कर्मचारी चयन बोर्ड ने भेज दी है। अभी उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ, हो सकता है आज ही एक्शन हो जाए, उस पर बात बन जाए तो आज भी आंसर की आ सकती है, बट ज्यादा चांसेस है कि आपकी आंसर की 25 मार्च के बाद ही देखने को मिलेगी। मार्च के लास्ट वीक में, अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिल सकती है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि अध्यक्ष साहब ने ट्वीट किया कि 25 मार्च तक चुनाव आयोग हमें क्लियरेंस दे देगा, पता चल जाएगा कि क्या होता है कि आंसर की और रिजल्ट कब जारी होंगे। बहुत सारे कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, सीएचओ आंसर की है, संगणक आंसर की है, वीडियो वेटिंग लिस्ट हो गया, आईए का रिजल्ट हो गया, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर रिजल्ट है या जूनियर अकाउंटेंट का रिजल्ट है, ये सब कैंडिडेट भी वेट कर रहे हैं। तो उनको ही बता दूं कि ये जल्दी आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। जैसे ही चुनाव आयोग परमिशन दे देगा तो आपके सारे रिजल्ट सब आंसर के यहाँ स्टार्ट होने लग जाएगी आने लगातार, क्योंकि डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है, कर्मचारी चयन बोर्ड अपना काम कर रहा है और ये लगे हुए हैं आंसर की बनाने में, रिजल्ट बनाने में। तो बस जरूरत इतनी है कि मतलब हमें इतनी ही वो क्लियरेंस चाहिए, हमें परमिशन चाहिए बस चुनाव आयोग से, वो हमें परमिशन दे और डिपार्टमेंट अपना काम कर देगा, कर ही रहा है, मतलब जारी कर देगा आंसर की। तो आप हमारे साथ बने रहें, जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आएगी तो मैं आपको जरूर वीडियो बना के इन्फॉर्म करूंगा और ये भी डिस्कस करेंगे कि आंसर की के आने के बाद कितनी कट ऑफ रह सकती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।